आप कहने वालों को तो ये भी कहना है कि रोईट चर्मा सेंचूरी के लिए खेल रहे थे मैं ये मान लेता हूँ कि चेन्नी की तरफ से गेंदवाजी बहुत अच्छी हुई उस दोरान लेकिन ये गेम का वो टाइम था जब मुंबई को 16 रन पती ओवर चाहिए थे यानि एक ऐसे टाइम में जब टीम को ज़रूर थी कि 300 के स्ट्राइक रेट से खेला जाए उस वक्त रोईट चर्मा का स्ट्राइक रेट काफी कम था और स्लो खेल रहे थे वो मेरे हिसाब से तो मुंबई के हारने की एक वज़े ये भी थी